पटना की सड़कों पर ओवरलोड पिस्टल कमर में खुसवाने वाली लड़की अब गिड़गिड़ा रही है। अब ये कह रही है कि हमने जो किया वो बिल्कुल गलत था। पटना के मरीन ड्राइव पर कमर में ओवरलोड पिस्टल खुसवाने वाली लड़की अब पटना पुलिस के सामने कह रही है कि मैंने जो कुछ भी किया वो एक रील बनाने के चक्कर में किया है, मैं कोई अपराधी नहीं हूं और मेरे हाथ में जो पिस्टल था वो नकली था, असली नहीं था। और बिहार पुलिस कह रही है कि उस पिस्टल को लेकर आओ। और अब लड़की के हाथ पैर फूल चुके हैं। लड़की कह रही है कि मैंने जो कुछ भी किया वो एक नादानी थी, अब हम ऐसा नहीं करेंगे। और माता पिता के सामने कह रही है कि हम कान पकड़ के उठक बैठक कर लेंगे, हमको अब जेल में मत भेजिए। और बिहार पुलिस कह रही है कि तुमने जो कुछ भी किया है उसका गलत असर युवाओं पर पड़ रहा है, तो तुम्हें बाहर हम नहीं छोड़ेंगे। तीस हजार रुपया जुर्माना लगा है, एक साल के लिए बाइक का रजिस्ट्रेशन जो है वो रद्द कर दिया गया है। आगे क्या क्या हुआ है उस लड़की के साथ हम आपको बताएंगे, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है। आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब हम आपको बताते हैं कि पटना की सड़कों पर कमर में ओवरलोड पिस्टल खुसवाने वाली लड़की अब क्यों गिड़गिड़ा रही है। कुछ दिन पहले आपने Instagram पर एक रील देखा होगा और रील देखने के बाद आपने भी बिहार पुलिस को टैग किया होगा और उसके बाद बिहार पुलिस एक्शन में आती है और इस लड़की को गिरफ्तार करती है। जब आप मरीन ड्राइव पर घूमने जाते होंगे तो आपको दिखता होगा तेज रफ्तार से बाइक से स्टंट करती हुई ये लड़की आपके बगल से गुजरती होगी और आप सोचते होंगे कि एक लड़की कितना तेज बाइक चला सकती है। और उसके बाद जब वो हाथों में पिस्टल लेकर रील बनाती है, ये तस्वीर आप देख लीजिए किस तरीके से रील बना रही है हाथों में पिस्टल लेकर, तो सबने बिहार पुलिस को टैग कर दिया। और बिहार पुलिस सोशल मीडिया पर अभी जितना एक्टिव है उतना कोई भी एक्टिव नहीं है। अगर आप किसी भी काम को, किसी भी आपराधिक तस्वीर में अगर आप बिहार पुलिस को टैग करते हैं, बिहार पुलिस तुरंत उस पर एक्शन लेती है और जो लोग उससे जुड़े होते हैं उसे गिरफ्तार करती है। हंटर क्वीन जीरो थ्री नाम से Instagram पर आईडी चलाने वाली ये लड़की अब बिहार पुलिस के गिरफ्त में है और बिहार पुलिस एक्शन ले रही है। इनके माता पिता को बुलाकर पूछ रही है कि आखिर आपने अपनी बच्ची को पटना की सड़कों पर आतंक मचाने के लिए ऐसे क्यों छोड़ दिया। माता पिता का कहना है कि हम हमेशा समझाते हैं, लेकिन कहती है कि हम मनवे नहीं करेंगे, मेरा मन जो करेगा वही करेंगे, अगर आप लोग ज्यादा बोलिएगा तो आप लोग पे भी एक्शन ले लेंगे, मेरी उम्र अठारह से अधिक है। और अब बिहार पुलिस भी सोचने पर मजबूर है कि भैया इतनी छोटी लड़की आखिर ऐसा स्टंट क्यों कर रही है।
लड़की का कहना है कि मैं YouTube से सीखती हूं और मेरे कुछ साथी हैं जो मेरे साथ घूमते हैं और उसके बाद वो रील बनाते हैं। मैं बाइक पर जब स्टंट करती हूं तो वो कैमरे से रील बनाते हैं। और इस बाइक पर आप देखेंगे तो दो, दो लड़की जो है वो है, एक ये लड़की है और एक इसके पीछे बैठी है, ये इसकी बहन बताई जा रही है। और कहा यह भी जा रहा है कि खुद तो बाइक चलाती ही, अब बहन को भी सिखाती है और कहती है बहन को कि तुम भी इसी तरीके से चलाओ जैसे मैं चला रही हूँ, तुम भी उसी तरीके से रील बनाओ जैसे मैं बना रही हूं, और रील से पैसा आएगा, उसके बाद एक और बाइक खरीदेंगे और फिर कार खरीदेंगे और फिर कार से स्टंट करेंगे। माता पिता बताते हैं कि हम बहुत समझाने का प्रयास करते हैं, इसका ना पढ़ाई में मन लगता है और ना ही किसी चीज में मन लगता है। घर से ये कह के निकलती है कि हम घूमने जा रहे हैं और उसके बाद इसका वीडियो इस तरह से आता है तो हमें भी बहुत तकलीफ होती है। और अब बिहार पुलिस जब इस पर शिकंजा कसती है तो लड़की कहती है कि अपील करती है लोगों से कि आप वैसा काम मत करिए जैसा हम कर रहे हैं। बिहार पुलिस के गिरफ्तार करने से पहले ये लड़की पार्टी करती है, जश्न मनाती है रील का वायरल होने का, और जैसे ही बिहार पुलिस का शिकंजा कसा जाता है ये तुरंत गिड़गिड़ाना शुरू कर देती है और कहती है कि जैसा काम मैंने किया आप वैसा बिल्कुल ना करें, नहीं तो आपको भी बिहार पुलिस अपने गिरफ्त में ले सकती है और ऐसा करने से आपकी जान का खतरा भी है। और अब देखने वाली बात यह है कि बिहार पुलिस के गिरफ्तारी के बाद क्या ये लड़की सुधरती है? तीस हजार रुपया जुर्माना देने के बाद क्या ये लड़की सुधरती है? क्योंकि इसके पहले भी इसका चालान बहुत कट चुका है, लेकिन फिर भी ये नहीं सुधरी है। अब देखने वाली बात यह है कि तीस हजार रुपया और बाइक के एक साल का रजिस्ट्रेशन रद्द होने के बाद ये लड़की सुधरेगी या फिर से पटना की सड़कों पर इसी तरीके से ओवरलोड पिस्टल कमर में खुसवाएगी। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।